नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। तो चलिए आज आगे बढ़ते हैं अपनी बुक के साथ। करेज टू बी Disliked जो हम हिंदी में डिस्कस कर ही रहे हैं, इसमें आज हम करने जा रहे हैं थर्ड नाइट का chapter how to rid yourself of interpersonal relationship problems. तो जैसे कि हमने सेकेंड नाइट में पढ़ा था कि एडलर बोलता है कि सारी की सारी जो प्रॉब्लम्स हैं वो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स से जुड़ी हुई हैं, यानी कि वो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप की ही प्रॉब्लम है। तो अब इस चैप्टर में वो ये बताने जा रहे हैं कि उन इंटरपर्सनल रिलेशनशिप प्रॉब्लम से हम कैसे बच सकते हैं, ठीक है, कैसे उनसे छुटकारा पा सकते हैं। तो इसको पढ़ते हैं। पढ़ने से पहले चलिए थोड़ा लिंक बनाते हैं, थोड़ा सा पाँच दस मिनट डिस्कशन करते हैं पीछे के एक दो चैप्टर्स का। तो I hope कि आपने वो देखे होंगे। थोड़ा सा मैं इसको इनकैप्सुलेट कर देता हूँ, एक लिंक हमारा बन जाए कि हमने पढ़ा था इस चैप्टर में। जैसे मेन जो टारगेट है वो है कि दूसरों के टास्क को छोड़ें, है ना, जो दूसरों का काम है। यहाँ टास्क का मतलब वो नॉर्मल काम नहीं है। टास्क का मतलब कि मैं दो बंदों की आपस में एक इंटरपर्सनल रिलेशनशिप है ना किसी भी तरह की, और उनमें कई चीज़ें एक्सचेंज होती रहती हैं, वो एक दूसरे की मदद करते हैं, दिनचर्या में कुछ ना कुछ एक्सचेंज करते रहते हैं। तो उस सिलसिले में उनके जो वो टास्क है, जैसे मैंने किसी को कुछ दिया है ना, कुछ अच्छा मैंने गिफ्ट भेंट किया, अब वो उसको किस तरह से ले, ये उसका टास्क है। उसको वो ये सोचे कि यार ये मेरे को कल को कुछ मतलब कोई प्लान तो नहीं अपने माइंड में कर रहा है कि कल को मेरे से कोई फेवर लेना हो तो मेरे को गिफ्ट कर रहा है, ये भी सोच सकता है वो, ये सोच सकती है। फिर ये भी सोच सकता है कि भाई अच्छा बंदा है, मेरे को गिफ्ट कर रहा है, मैंने इसकी हेल्प की थी, ये चलो बहुत दिल का नेक बंदा है, इसको आ, मेरी हेल्प कर रहा है, मतलब वो कुछ नहीं सोचता। कई केसेस हो सकते हैं इसमें। तो वो उसका टास्क है, वो सोचना, उसको कैसे लेना, वो उसका टास्क है, ठीक है। तो अब हमने चैप्टर पढ़ा था how to separate task, कि आपने टास्क कैसे सेपरेट करने की, कोई चीज़ आपने की किसी के लिए या अपने ही लिए, दूसरे उसके बारे में क्या सोच रही हैं उनका टास्क है। तो हम इस तरह के जो इतने सारे टास्क हमारे इर्द गिर्द हम जब दूसरों के साथ जुड़ते हैं तो जुड़े हुए हैं, उनसे हमने कैसे सेपरेट करना है, उन उन टास्क को कैसे सेपरेट करना है। तो यही चीज़ हमने पिछले चैप्टर में पढ़ी।
तो इसमें हमने डिस्कस की थी काफ़ी चीज़ें कि जैसे था कि बच्चे और पेरेंट्स की कहानी यहाँ पे थी, वो एग्जांपल थी कि पेरेंट्स चाहते हैं कि बच्चा पढ़े, है ना, और वो उसको ज़बरदस्ती भी पढ़ाते हैं, कई सारी चीज़ें करते हैं। तो यहाँ पे एक डिबेट चल रही थी फिलोसफर और यूथ के बीच में कि पेरेंट्स का ये हक है, ये एक टास्क है कि वो अगर बच्चा नहीं पढ़ रहा तो उसको साथ वो ज़बरदस्ती भी करें। बट फिलोसफर या एडलर बोलता है कि ऐसा नहीं है, पढ़ना नहीं पढ़ना उसका टास्क है, उस बच्चे का टास्क है। तो आपको उसमें ज़बरदस्ती इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए, आपको किनारे ही रहना चाहिए। आपको वेट करनी चाहिए कब तक, जब तक वो बच्चा खुद से असिस्टेंस ना मांगे, खुद से वो हेल्प ना मांगे कि आइए मेरी हेल्प कीजिए। क्योंकि जब वो हेल्प मांगेगा तभी एक रियल पॉइंट होगा जहाँ पे उसको उसमें इंटरवीन करना चाहिए। वो इंटरवीन भी नहीं होगा, वो एक तरीके से असिस्ट ही होगा जब भी आपको मदद के लिए पुकारा गया। और ये बिल्कुल इससे उल्टा है कि भाई बच्चा पढ़ नहीं रहा और जाके हम एक दो बार देखा और जाके उसको चपेट लगा दी या कुछ ज़बरदस्ती उसके साथ की या कोई रिवॉर्ड टाइप गेम खेल ली कि अगर तुम नहीं पढ़ोगे तो तुम्हारे साथ ये होगा, बुरा होगा, अगर तुम पढ़ोगे अच्छे नंबर लाओगे तो तुम्हें रिवॉर्ड मिलेगा। तो इस तरीके से पेरेंट्स जो है प्रोग्राम करते हैं। पर एडलर एडलर कहता है कि पढ़ना नहीं पढ़ना बच्चे का टास्क है, उसमें इंटरवीन ना करें। अगर आप इंटरवीन नहीं करते तो बच्चे के जहन में खुद ही एक आ, खुद ही ये चीज़ प्रकट होती है कि नहीं ये चीज़ मुझे ही करनी है। जब उसके जहन में ये आता है तो वो खुद उसको करने के लिए अपने आप को तैयार करता है और इवेंचुअली वो असिस्टेंस भी माँगता है क्योंकि वो खुद करना चाहता है। तो असिस्टेंस लेना कोई बुरी बात नहीं है। तो ये हमने चीज़ें पढ़ी थी। उसके बाद हमने पढ़ा कि किसी के टास्क में इंट्रूड नहीं करना चाहिए। फिर हमने पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप में भी वो रिवॉर्ड वगैरह, रिवॉर्ड वाला भी पढ़ा था हमने। उसमें क्या था कि स्कूलों में जैसे होता है कि अच्छे मार्क्स, अच्छा अच्छे मार्क्स लाओगे तो ये गिफ्ट मिलेगा, स्टार मिलेगा कॉपी पे, और बुरे मार्क्स लाओगे तो डंडा मिलेगा। तो ऐसी प्रोग्रामिंग बच्चे की की जाती थी। उससे क्या है, बच्चा आत्मनिर्भर नहीं हो पाता और वो हमेशा उसी लूप में जकड़ा रहता है कि नहीं अब मेरे को अगर इसमें कोई फ़ायदा है तो तभी मैं इसमें इन्वॉल्व होऊँगा, अगर इसमें कोई फ़ायदा नहीं है तो मैं क्यों करूँगा। तो जो उस चीज़ में जो खुद प्रयास करके जो उसने मज़ा अपने जहन में समझना था कि मैंने ये काम करना है और इसको मैंने फील करना है, और फिर स्टेप बाय स्टेप उस काम में उसका इंटरेस्ट बनते बनते आगे वो और एक्सप्लोर करना था। बट इस केस में क्या हो जाता है कि वो रिवार्ड वाली गेम में अगर फंस जाता है तो वो हमेशा रिवॉर्ड की वेट करता है। उसको जो काम कर रहा है उसमें मज़ा नहीं आता, उसको बस ये होता है कि ये काम ख़त्म करना है, उसके बाद जो रिवॉर्ड मिलेगा उसमें मज़ा लेना है, जो कि बिल्कुल ही गलत है। तो जब हम काम कर रहे हैं उस काम को एंजॉय करना, खुद से काम करना, तो उसकी एक अलग ही मज़ा होता है। ये तो हम सबने अपनी लाइफ में एक्सपीरियंस किया ही होता है। इसके बाद जो नेक्स्ट चैप्टर था वो था डिस्कार्ड अदर पीपल्स टास्क, यानी दूसरे लोगों के टास्क को का बहिष्कार करो, उसको नकार दो। ये भी बड़ा सिंपल सा था कि अब वो बच्चा, मान लो फिर पेरेंट्स चाइल्ड रिलेशनशिप की हम बात कर रहे हैं कि उस बच्चे का काम है पढ़ाई करना, कौन सा स्ट्रीम चूज़ करना, क्या उसको पसंद है क्या उसको नहीं पसंद है। एज अ पेरेंट्स हम समझ लेते हैं कि नहीं ये हमारा राइट है, ये हमने कंट्रोल करना है उसकी लाइफ में, पर हम भूल जाते हैं कि 20-25 साल बाद जब ये बड़ा होगा या बड़ी होगी तो हमारी लाइफ एकदम मुख्तलिफ होगी कि हम एक अलग, हम एक अलग इंसान है, वो एक अलग इंसान है। एक टाइम पे आके उसने एक अलग ज़िंदगी जीनी है, हमने एक अलग ज़िंदगी जीनी है। तो ये जो हमारे जहन में रहता है कि मेरा बच्चा ही मेरी ज़िंदगी है, ये सही नहीं है। तो वो बच्चे को एक इंडिपेंडेंस के उसका टास्क है कि उसने क्या चूज़ करना है या नहीं करना है, क्योंकि वो खुद चूज़ करेगा तो उसमें एक अलग ही कॉन्फिडेंस जो है आएगा। और इस तरीके से हम उस पेरेंट्स के, एज अ पेरेंट्स हम बच्चों के उसमें इंटरफेयर भी नहीं करते। और अगर पेरेंट्स बच्चों के उसमें इंटरफेयर करें तो एज अ चाइल्ड वहाँ पे डिस्कार्ड करना टास्क को आना चाहिए कि कैसे हम उसको कर सकते हैं। छोटे होते हम नहीं कर पाते क्योंकि छोटे होते तो सारी की सारी हमें तो कुछ पता ही नहीं है ना, वो तो जो हमें सिखा रहे हैं वहीं से हम बन रहे हैं। बट जब हमारी समझ बनती है तो हम कैसे डिस्कार्ड कर सकते हैं। जैसे हमने पढ़ा ही था कि यूथ के माता-पिता जो चाहते थे कि यूथ कंपनी में काम करे, अपना बिजनेस संभाले, बट यूथ तो लाइब्रेरियन बनना चाहता था। तो बट उसने फिर भी अपने माता-पिता की बात मानी। जो उसने पढ़ाई स्कूल यूनिवर्सिटी जाना था वो उसने अपने माता-पिता के अकॉर्डिंग चूज़ की, उसने अपनी मर्ज़ी को नहीं चुना। तो उसने क्यों चुना? क्योंकि वो रिकॉग्निशन चाहता था अपने पेरेंट्स के आँखों में कि पेरेंट्स उसको जाने। अगर पेरेंट्स उसको जानेंगे तभी वो उसको फंड करेंगे या उसको उसके साथ उसका साथ देंगे। पर यूथ जो है उस टास्क को मना भी कर सकता था, उनके टास्क को, कि वो जिस तरीके से उसको कंट्रोल कर रहे थे वो उसको मना भी कर सकता था। तो इसी के बारे में जो हमारा ये आज का चैप्टर है, जैसे इसका नाम ही है कि कैसे हम इंटरपर्सनल रिलेशनशिप की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। तो पढ़ते हैं, इसमें संवाद पढ़ते हैं, फिर नटशेल में हम बात इसकी समरी करेंगे कि युवा बोलता है, जैसे पिछली बार क्या हुआ था, फिलोसफर ने यहाँ पे बात ख़त्म की थी कि आपको एक सीमा बनानी पड़ेगी कि कहाँ पे मेरा टास्क ख़त्म होता है, ठीक है, उसके बारे में, उसके बाद उस उस बात के बारे में नहीं सोचना है। तो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में अगर तुम्हारी ज़िंदगी में चिंता है या सफरिंग है तो हमें ये समझना पड़ेगा कि कहाँ पे हमने वो सीमा बनानी है कि भाई किसी की वजह से अगर हमारी ज़िंदगी ख़राब हो रही है और उसका जो कारण हो वो मैं भी नहीं हूँ तो हमें एक सीमा खींचनी पड़ेगी कि बस ये मेरा टास्क नहीं है। ये सोचना, इसके बारे में सोच के टेंशन लेना ये मेरा टास्क नहीं है। तो ये पहला स्टेप है अपनी ज़िंदगी आसान बनाने का। तो युवा बोलता है कि ये मेरे को नहीं समझ आ रहा, मेरे जहन में नहीं उतर रहा। तो फिलोसफर बोलता है कि चलो एक चीज़ सोचते हैं कि तुम्हारे पेरेंट्स जब तुमने अपनी एम्प्लॉयमेंट की जगह चुननी थी तो उसको तुम्हारे पेरेंट्स ने बुरे तरीके से अपोज किया था और वो बिल्कुल अगेंस्ट थे तुम्हारी चॉइस से, क्या वो नहीं थे? तो यूथ बोला कि हाँ थे, पर मैं इतना दूर भी नहीं जाऊँगा कि मतलब इतने भी वो अपोज नहीं कर रहे थे, वो अपोज कर रहे थे पर इतने ब्लंट नहीं थे। तो फिलोसफर बोलता है कि चलो एग्जैजरेट करते हैं, है ना, मान लेते हैं कि वो बहुत हाईली अपोज कर रहे थे और तुम्हारे जो तुम्हारे जो पिता था वो बहुत ज़्यादा इमोशनल ड्रामा कर रहा था, तुम्हारी माँ भी अपनी आँखों में आँसू भर के ड्रामा कर रही थी, तो वो तुम्हारे लाइब्रेरियन बनने की इच्छा को बिल्कुल अप्रूव नहीं कर रहे थे। वो चाहते थे कि तुम भी अपने ब्रदर की तरह ये फैमिली बिजनेस उनका संभालो और अगर तुम ऐसा नहीं करोगे तो वो तुम्हारे डिसऑन कर देंगे। पर जो नॉट अप्रूविंग का इमोशन है तुम्हारे पेरेंट्स का, ये उनका टास्क है। उनकी तुम्हारे पेरेंट्स जो हैं, ये फिलोसफर यूथ को बोल रहे हैं कि वो अप्रूव नहीं कर रहे तुम्हारा लाइब्रेरियन बनना और उससे वो चिंतित है, पर उससे चिंतित होना ये उनका टास्क है, ये तुम्हारा नहीं है, तुम्हें इसके बारे में चिंता नहीं करनी चाहिए। तो यूथ बोलता है भाई रुको, मतलब इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कितना मैं अपने पेरेंट्स को कितना दुखी फील करवा रहा हूँ। तो फिलोसफर बोलता है हाँ बिल्कुल सही, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो युवा युवा को बड़ी अटपटी सी बात लगती है कि भाई क्या बोल रहा है ये। तो हम भी ऐसा करते हैं इमोशनली घर में, अगर आप सोचें कि करियर की चॉइस लेनी है या फिर कोई शादी की चॉइस लेनी है तो हमारी एक अपनी चॉइस है, बट पेरेंट्स मान नहीं रहे और वहाँ पे वो इमोशनल ड्रामा कर रहे हैं, तो उस केस में क्या करें? तो फिलोसफर के हिसाब से तो ये उनका टास्क है, वो टेंशन ले रहे हैं, वो अप्रूव नहीं कर रहे हैं, तो ये उनकी प्रॉब्लम है, तुम्हें नहीं इसकी चिंता करनी चाहिए। तो यूथ को बड़ी अटपटी लगी बात, मेरे को भी अटपटी लग रही है। तो <clears throat> यूथ बोलता है कि यार तुम मजाक कर रहे हो क्या, मतलब ये किस तरह की फिलॉसफी है जो इस तरह का बिहेवियर को अलाउ कर रही है। तो फिलोसफर बोलता है कि तुम अपनी ज़िंदगी के लिए सबसे बेस्ट पाथ चूज़ कर सकते हो। और दूसरी ओर तुम पर और लोग क्या जजमेंट पास कर रहे हैं इसके बारे में तुम कुछ कंट्रोल नहीं कर सकते। ये उन लोगों का टास्क है और तुम इसके बारे में कुछ नहीं कर सकते। तो युवा बोलता है कि कोई बंदा मेरे बारे में सोच रहा है या मुझे वो पसंद कर रहा है या मुझे नापसंद कर रहा है, ये उनका टास्क है, मेरा नहीं। क्या यही आप कहना चाहते हैं? तो फिलोसफर बोलता है हाँ यही है जिसको सेपरेट करना बोलते हैं। तो यहाँ पे सेपरेशन ऑफ़ टास्क की हमें झलक मिली कि एक्चुअल में वो है क्या। तुम्हें चिंता है कि लोग तुम्हें किस तरह देख रहे हैं, ठीक है, और तुम्हें ये भी चिंता है कि तुम लगातार लोगों से जज किए जाने की भी तुम्हें चिंता है, इसलिए तुम हमेशा रिकॉग्निशन ढूंढते रहते हो लोगों से कि लोग मेरा मान सम्मान करें। तो तुम इसलिए दुखी हो लोगों से, मतलब जब भी लोग तुम्हें देखते हैं तो तुम्हें दुख होता है, क्योंकि तुम हमेशा अपना बढ़िया फेस उनके सामने, अपनी एक बढ़िया इमेज वहाँ पे प्रेजेंट करना चाहते हो, क्योंकि अंदर ही अंदर तुम्हें रिकॉग्निशन चाहिए। पर एडलेरियन साइकोलॉजी में इसका बड़ा आसान आंसर है। तुम इसलिए इस चीज़ों से दुखी हो क्योंकि तुमने सेपरेशन ऑफ टास्क अभी तक नहीं किया है। तुम लोगों के टास्क को भी अपना मान लेते हो। जैसे तुम्हें याद है वो ग्रैंड माँ की बात कि सिर्फ तुम ही ऐसे इकलौते बंदे हो जो अपनी लुक्स के बारे में चिंता करते हो कि मैं कैसा दिख रहा हूँ, मेरे बाल कैसे दिख रहे हैं, शक्ल कैसी दिख रही है, बाकियों को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप खुद सोचें, कोई सामने हमारे बंदा, हम इतने बंदों से मिले, कोई बंदा कैसा दिख रहा था हमें कितना याद है। मेरे को तो आज मैं देखो कितने बंदों से मिला, <laughs> मेरे को तो याद नहीं है वो कैसा दिख रहा था कैसा नहीं दिख रहा था। तो इसीलिए इसी तरीके से और बंदे भी हमें ऐसा ही परसीव करते हैं, हमें कुछ स्पेशल नहीं है। तो जो उस बूढ़ी माँ ने कहा था उसको सेपरेशन ऑफ टास्क बोलते हैं कि जब लोग तुम्हारा चेहरा देखते हैं, ये उनका टास्क है, वो उससे क्या परसीव करते हैं, वो उसको अच्छा बोलते हैं या वो बुरा बोलते हैं, ये उनकी प्रॉब्लम है, उनका टास्क है, ये तुम्हारा नहीं है और तुम इसमें कंट्रोल भी नहीं कर सकते। तो युवा बोलता है कि यार थ्योरी में ये बात मेरे को समझ आ रही है, ठीक है मान लेते हैं, मेरा रीजनिंग ब्रेन भी इसको समझ रहा है, बट मेरे इमोशंस जो हैं ये इस तरह की हाई जजमेंट बात को नहीं समझ पा रहे। सीधी सी बात है, इंसान का दिमाग ना दो तरीके से चलता है, एक है तार्किक और एक है इमोशनल। और तर्क इमोशनल हमेशा आपस में ऐसे झूलते रहते हैं, झूलते रहते हैं। इमोशंस जो हैं हमें कई मतलब मुश्किल से मुश्किल चीज़ें भी करवाने के लिए हेल्प कर जाते हैं कई बार। ये हमें टॉप पे भी ले जाते हैं और हमें नीचे भी खींच जाते हैं। पर जो ब्रेन से किया गया काम है, तर्कशीलता से किया काम है, रियलिज्म से किया गया काम है, वो धीरे धीरे स्लोली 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 सेंध करता है और लॉन्ग टर्म में उसके बेनिफिट बहुत होते हैं। तो अब खैर तो युवा बोलता है कि ये जो मेरे इमोशंस नहीं समझ पा रहे, इस हाई हैवी जजमेंट को, आर्गूमेंट को नहीं समझ पा रहे। तो मैं भी इसको रिलेट कर पा रहा हूँ, नहीं कई बार हम भी नहीं समझ पाते कि भाई बड़ा गुस्सा आया है या बड़े दुखी हो, तो कई बार ना सिंपल सी रीजनिंग भी नहीं समझ आती। उस वक्त होता है कि बस ये काम करना है तो कर देना है, ठीक है। ब्रेकअप ताज़ा ताज़ा हुआ है, पता है कुछ नहीं हो सकता अब इस इस सिनेरियो में हम दोनों ने जुदा होना ही है, पर किसी तरीके से फ़ोन कर ही देना है या मैसेज कर ही देना है, वो इमोशंस हावी होते हैं। बट ब्रेन क्या बोलता है कि यार अब तो सब कुछ हो गया, अब क्या ही करें, तो जीने दो उसको भी और हम भी जीते हैं, बट ऐसा नहीं होता। तो ये जो लड़ाई है वो चलती रहती है। तो फिलोसफर आगे बोलता है कि चलो एक और हम एग्जांपल लेते हैं कि मान लो एक आदमी है जो बहुत टेंशन में है अपनी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में एक कंपनी में जहाँ पे वो काम कर रहा है। तो उसके प, उसके यहाँ एक बहुत ही इरेशनल बॉस है जो हमेशा उसके ऊपर चिल्लाता रहता है, कोई भी मौका मिलता है वो चिल्लाता रहता है। तो ये फ़र्क नहीं पड़ता कि कितना कितना मेहनत वो करता है, उसका जो बॉस है हमेशा उसके एफर्ट्स को एक्नॉलेज नहीं करता है और कभी भी उसकी बात को नहीं सुनता है। तो युवा बोलता है कि यह एकदम <laughs> मेरे बॉस की तरह है ये आदमी। तो फिलोसफर बोलता है पर क्या तुम्हारे बॉस के द्वारा एक्नॉलेज किए जाना, क्या ये तुम्हारा काम है? क्या ये तुम्हारी टॉप प्रायोरिटी है? क्या तुम्हारी जॉब ये नहीं है कि जो तुम्हारे इर्द गिर्द लोग काम कर रहे हैं उनके द्वारा पसंद किए जाना? तुम्हारा बॉस तुम्हें पसंद नहीं करता और वो क्यों नहीं करता ये अनरीजनेबल है, ये नहीं समझ समझ के परे है। पर इस केस में तुम्हें उसके साथ इजी होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो युवा बोलता है हाँ एकदम सही है, पर मेरा वो मेरा बॉस है, अगर मैं कोई काम नहीं करूँगा तो वो मेरे से नाराज़ हो जाएगा और वो अगर वो मेरे को अवॉइड करेगा, मतलब अगर वो मेरे को अवॉइड करेगा तो मैं कोई काम ही नहीं कर पाऊंगा, ये भी बड़ा सीधा है। तो फिलोसफर बोलता है कि ये भी एडलर की लाइफ लाई है, मतलब ये भी एक ज़िंदगी का झूठ है।
मैं काम नहीं कर सकता क्योंकि मेरे बॉस ने मुझे अवॉइड किया है या अवॉइड कर रहा है, ये एक झूठ है। ये बॉस का फॉल्ट है कि मेरा काम अच्छे से नहीं चल रहा। जो भी बंदे इस तरह की चीज़ें बोलते हैं वो अपने काम से बचने के लिए अपनी बॉस की एग्जिस्टेंस बनाते हैं। तो ये उसी तरह का है एक फीमेल स्टूडेंट का फियर ऑफ ब्लशिंग वाला केस कि वो रिजेक्शन से डरती है, इसलिए वो प्रपोज ही नहीं कर पा रही, प्रपोज नहीं कर सकती, और उससे बचने के लिए उसने एक मैकेनिज्म, डिफेंस मैकेनिज्म अपने माइंड में क्या बनाया है, उसको ब्लशिंग का फियर है। वो लोगों से इसलिए नहीं जाके या उस लड़के से इसलिए नहीं जाके बात कर पा रही क्योंकि उसको ब्लशिंग का फियर है। तो उस चीज़ से बचने के लिए, वर्क से बचने के लिए तुमने एक ऑफुल बॉस की एग्जिस्टेंस जो है बना ली है। और क्योंकि अगर तुमने बना ली तो तुम ये कह सकते हो कि अगर मेरे पास ये बॉस नहीं होता तो मैं ये काम कर देता। तो युवा बोलता है कि नहीं, तुम नहीं जानते कि मेरे बॉस के साथ मेरा रिलेशनशिप कैसा है। अब युवा नहीं मान रहा, वो कहता है ऐसे कैसे। तो युवा बोलता है कि भाई तुम ऐसे ही बेतुके से गैस मार रहे हो, तुम्हें कुछ समझ है नहीं असली ज़िंदगी कैसे चलती है, वहाँ पे कितना मुश्किल होता है ऐसे वर्क एनवायरनमेंट में रहना, ऐसे बॉस के साथ रहना, जो कि सच भी है। पर ये कहना कि मेरा काम सिर्फ बॉस की वजह से नहीं चल रहा, ये भी अपने आप में सही नहीं है। तो ये एडलर की लाइफ लाई है। तो फिलोसफर बोलता है, यहाँ पे एक डिस्कशन है एडलेरियन के fundamental fundamental of Adlerian psychology पे कि अगर तुम गुस्सा हो तो तुम्हारे अंदर कुछ नहीं जाएगा। तुम सोचते हो कि मेरे पास वो बॉस है इसलिए मैं काम नहीं कर सकता, ये इटियोलॉजी है यानी फ्रायडियन साइकोलॉजी है। पर सच में ये क्या है, मैं काम नहीं करना चाहता इसलिए मैं एक ऑफुल बॉस क्रिएट करूंगा, या फिर मैं अपनी इनकैपेबल सेल्फ को एक्नॉलेज नहीं कर रहा इसलिए मैं एक ऑफुल बॉस क्रिएट करूंगा। यानी मैं अपनी कमियों को एक्नॉलेज नहीं करूंगा, मैं करेज नहीं दिखाऊंगा अपनी कमियों को जानने में, मानने में, तो मैं एक ऐसा एक्सक्यूज ढूंढूंगा। सो ये तरीका है टिलियोलॉजिकल वे ढूंढने का, सोचने का, जो कि एडलर का है। तो युवा बोलता है कि आ, तुम इसको फिर से स्टॉक टेलियोलॉजी अप्रोच में फ्रेम कर रहे हो, पर मेरा केस डिफरेंट है, ये अलग है। तो फिलोसफर बोलता है कि चलो तुम मानो कि तुमने सेपरेशन ऑफ टास्क अचीव कर लिया है, तो चीज़ें कैसे होंगी। इन अदर वर्ड्स, कितना भी तुम्हारा वो बॉस जो है वो तुम पे गुस्सा करे, पर तुम ये समझते हो कि ये मेरा टास्क नहीं है, उसका गुस्सा करना मेरा मेरे इमोशंस के साथ उसका कोई टास्क नहीं है, ठीक है, वो मुझे उसके आ, उसके गुस्से करने के बारे में नहीं सोचना चाहिए, उससे हमें उससे मुझे तंग नहीं होना चाहिए, भावुक नहीं होना चाहिए। ये जो अनरीजनेबल इमोशंस के टास्क हैं, ये इसके तुम ये उस बॉस के हैं, ये उसको ही डील करने चाहिए अपने आप में, और उसके साथ कोजी होने की भी कोई ज़रूरत नहीं है और ना ही उसके सामने झुकने की कोई ज़रूरत है। तुम्हें ये सोचना चाहिए कि तुमने आज से सिर्फ अपने टास्क ही फेस करने हैं बिना झूठ बोले। तो यूथ बोलता है, पर यहाँ पे फिलोसफर यहाँ पे बात काटता है। तो फिलोसफर बोलता है कि हम सभी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप से जूझ रहे हैं, सफ़र कर रहे हैं। ये रिलेशनशिप अपने पेरेंट्स से हो सकता है, बड़े भाई से हो सकता है, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप वर्क प्लेस में हो सकता है। पर आ, मैं ये कह रहा हूँ कि तुम्हें स्पेसिफिक स्टेप फॉलो करने हैं। ये मैं जो प्रपोज कर रहा हूँ। सबसे पहले हम हमें पूछना चाहिए अपने आप से कि ये टास्क किसका है। मान लो हम किसी सिचुएशन में हैं, कोई आर्गुमेंट चल रहा है, कोई नाराज़गी चल रही है, सिचुएशन है कोई, तो हम सबसे पहले पूछेंगे कि ये टास्क है किसका, और फिर वहाँ पे सेपरेशन ऑफ टास्क करेंगे कि ये मेरा टास्क है तो मैं उस पर काम करूँ। अगर मैं इस पर कुछ नहीं कर सकता, ये उसका टास्क है, तो मुझे उसके बारे में चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहला है कि टास्क पहचानो किसका है, फिर सेपरेशन ऑफ टास्क करो, फिर बड़े ही शांति से अपने टास्क के लिए काम करो। और जब वो टास्क किसी और का हो जाए, ऐसा लगे कि नहीं अब टास्क किसी और का हो रहा है, तो दूसरों के टास्क में इंटरवीन मत करो। और दूसरों के टास्क में इंटरवीन भी मत करो और दूसरे को तुम्हारे टास्क में इंटरवीन करने की जगह भी मत दो। ये बहुत ही स्पेसिफिक और रेवोल्यूशनरी व्यू पॉइंट दिया था एडलेरियन साइकोलॉजी ने, जिससे जो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप की प्रॉब्लम्स है वो बड़ी आसानी से सॉल्व हो सकती है। तो यहाँ पे क्या कहना चाह रहा है फिलोसफर कि मान लो कोई सिचुएशन हो गई है ना, आप में मियाँ बीवी में झगड़ा हो गया, कोई ना कोई होता ही रहता है छोटी मोटी नोक झोंक। अब चल रही है बात, चल रही है, कोई लॉजिकल कंक्लूजन पे नहीं आ रहे, तो अब मान लो मैंने सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है बट सामने वाला फिर भी उसको समझ नहीं पा रहा, तो अब वो जो एक्स्ट्रा वरी किए जा रहा है ये उसका टास्क है, मैं उसमें कुछ नहीं कर सकता। वो खुद अपना टाइम लेके उससे दूर जाएगा, काम डाउन होगा और बाद में बात करने के मूड में आएगा। पर मैं क्या अब उसमें भी जाके उसके टास्क में इंटरवीन करता रहूँ कि भाई कैसे हो, क्या है बताओ, ब्ला ब्ला ब्ला, सारी चीज़ें दोबारा दोबारा उस चीज़ों को डिस्कशन करते रहो, तो बड़ा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो सबसे पहले समझना पड़ेगा कि ये टास्क किसका है। मेरा टास्क था एक्सप्लेन करना, सिचुएशन को बेहतर बनाना कि बात करके कुछ हल हो सकता है, बट अगर वो वहाँ से दूसरे पर्सन के टास्क में घुस रहा है तो उसको उस पर्सन के टास्क में रहने देना और उसमें इंटरवीन मत करना, और उस पर्सन को भी अलाउ मत करना कि वो मेरे पर टास्क में इंटरवीन करे। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और यहाँ पे यूथ क्या बोलता है कि मैं समझ पा रहा हूँ अभी कि तुमने आज के डिस्कशन का, आज के डिस्कशन का जो टॉपिक है वो फ्रीडम क्यों रखा, आज़ादी क्यों रखा। तो जब हम टास्क सेपरेट कर लेते हैं तो हम आज़ाद महसूस करते हैं कि वो फालतू की जो हमारी बंधन है ना एक्स्ट्रा, उससे बड़ा आज़ाद फील करते हैं कि नहीं अब मैं जो मैं कर रहा हूँ उस पर अब मैं ध्यान से सोच सकता हूँ, मुझे वो अलग चीज़ सोचने की ज़रूरत नहीं है कि दूसरा बंदा क्या सोच रहा है या उस सिचुएशन से जो मैं पूरी तरीके से सोच चुका हूँ अभी भी वो उसके बारे में क्या सोच रहा है, तो उससे हम आगे बढ़ सकते हैं। तो यहाँ पे फिलोसफर बोलता है कि सही है, चलें हम कल फ्रीडम के बारे में बात करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कट द गॉर्डियन नॉट की। तो इसमें हम समझेंगे कि क्या है फ्रीडम, कैसे अचीव उसको करना है। तो तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। देखते रहिए ये बुक, और till then take care, bye bye. नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो लास्ट टाइम हमने पढ़ा था डिस्कार्ड अदर पीपल्स टास्क और how to rid yourself of interpersonal relationship problems, और आज हम पढ़ने जा रहे हैं कट द गॉर्डियन नॉट. तो बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और काफ़ी अच्छे इंसाइट्स है इसमें। सबसे पहले थोड़ा सा हम इसको रिव्यू कर लेते हैं।
जैसे डिस्कार्ड अदर पीपल टास्क में हमने देखा था, टास्क क्या चीज़ है पहले हमको ये समझना है। टास्क अगर हम समझ जाते हैं तो हम सेपरेशन ऑफ टास्क भी समझ जाते हैं, ठीक है। अब इस चैप्टर में क्या था डिस्कार्ड अदर पीपल्स टास्क में, बस एक आ, हमने एक सीमा समझनी है कि मान लो दो बंदे आपस में जुड़े हुए हैं किसी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप से, आ, आप इसको कहीं भी जनरलाइज कर सकते हैं। एक बच्चे और पेरेंट का रिलेशनशिप है। अब बच्चे जो होते हैं, जो अपनी नौवीं, दसवीं, सातवीं, आठवीं कक्षा में जब होते हैं तो उनको हम पढ़ाते हैं, है ना, पेरेंट्स पढ़ाते हैं। तो कई बार उनका मन नहीं होता पढ़ने का, कई बार उनका होता है, और हम क्या उनके साथ ज़बरदस्ती भी करते हैं। कई बार उनको रिवॉर्ड या पनिशमेंट बोलते हैं कि अगर तुम अच्छा करोगे तो तुम्हें रिवॉर्ड मिलेगा, अगर तुम बुरा करोगे तो तुम्हें पनिशमेंट मिलेगी। तो इस तरह हम उनको प्रोग्राम करते हैं। तो एडलर बोलता है कि भाई ये सही तरीका नहीं है तुम किसी को, है ना, कुछ सिखाने का नया, तुम किसी की इंटेलिजेंस ग्रो करने, किसी का पर्सनैलिटी ग्रो करने का ये सही तरीका नहीं है, क्योंकि वो ऐसा ही बन जाएगा, हमेशा वो रिवॉर्ड और पनिशमेंट के इस लूप में चलता रहेगा। उसको चाहिए होगी हमेशा कोई ना कोई रिवॉर्ड, कोई उसने अच्छा काम करना है। उसमें अंदर से वो भावना आनी चाहिए कि मैंने ये सीखना है, मैंने ये पढ़ना है और मैंने ये खुद करना है। तो ये चीज़ कैसे आए, इसके लिए टास्क की बाउंड्री होना ज़रूरी है। जैसे बच्चे को ये नहीं बोलना कि जाके यार तू पढ़, ज़बरदस्ती उसको बोलना है पढ़, बट उसमें एक इच्छा जगवानी किसी तरीके से कि अगर मान लो कोई प्रॉब्लम नहीं हल कर पा रहा तो ऐसा नहीं है कि उसके साथ बैठ के उसी वक्त उसके साथ ऐसे ऐसे होगा भाई हो जा, नहीं, पर उसको उसको एक बार बताना टीचर का काम था, उसको नहीं समझ आया तो एक बार आप भी बता सकते हैं, है ना, पर ज़बरदस्ती नहीं। बच्चा अपना समय लेता है, वो उसका मन कर रहा है या नहीं कर रहा है, पर उसका मन जो है वो खुद करना चाहिए उस काम को करने को। तो उसको नैग नहीं करना है कि बार बार बोली जाना है कर कर कर, पर वेट करनी है कि कब बच्चा खुद से वो करे। क्योंकि जब आप उसको लगता है ना कि बच्चे को लगता है कि यार मेरी मदद नहीं कर रहा, मेरे को ना कोई अटेंशन नहीं दे रहा कि कर कर कर, तो उसमें एक खुद से ही वो जागती है कि नहीं अब मैं करता हूँ। और जब वो करता है तो उसमें एक कह लो सेल्फ रिस्पेक्ट भी जागती है कि ये चीज़ मैंने ही करनी है, अपने लिए ही करनी है। और आ, दूसरी बात है कि जब वो ये समझता है अपने लिए ही करनी है, वो ज़्यादा एफर्ट देता है। और एडलर ये बोलता है कि तुमने असिस्ट करना है उसको, और वो भी तब जब वो तुमसे असिस्टेंस माँगता है, तुमने डायरेक्ट हेल्प नहीं करनी। तो डायरेक्ट हेल्प चाहे उसके लिए भले, उसके भले की हो, वो एक तरीके से उसमें बाधा डाल रही है, उसकी ग्रोथ में बाधा डाल रही है। क्योंकि विद टाइम एक टाइम आपको लगेगा कि नहीं यार, अगर मतलब अब ये बस रिवार्ड पनिशमेंट में ही चला गया है कि खुद से नहीं वो फीलिंग लेके आ रहा, आ पा रहा। तो हमें ये डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा एडलर के हिसाब से कि जो मेरा बच्चा है वो मैं नहीं हूँ, वो मेरी ज़िंदगी नहीं है, उसकी एक अलग दुनिया है, तो मैं उसको कंट्रोल नहीं कर सकता। उसको भी एक सोचने का तरीका है, उसने खुद वो चीज़ें समझनी है अपने आप से कि क्या करना है और क्या नहीं करना है। तो ये जो भ्रांति है पेरेंट्स में पैदा हो जाती है कि मेरा बच्चा ही मेरी ज़िंदगी है, ये गलत है। तो इस तरीके से हम उसके हर निजी मामले में दखल अंदाजी करते हैं, उसकी करियर की चॉइसेस, उसकी पढ़ाई की चॉइसेस, उसकी शादी की चॉइसेस, अलग अलग मुख्तलिफ मुख्तलिफ चॉइसेस में हम उसकी एज अ पेरेंट दखल अंदाजी करते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि यह कंट्रोल हमारे हाथ में होना चाहिए। पर इस तरीके से वो बच्चा अपनी अपने आप को फ्री नहीं महसूस कर पाता। ये जस्ट एक बच्चे और पेरेंट की कहानी है, इसको आप कहीं भी लगा सकते हो कि इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में एक आज़ादी जो है वो होनी चाहिए। यही मतलब इसका नटशल में है जो हम फ्रीडम की बात कर रहे थे शुरू में। तो आप इंटरपर्सनल रिलेशनशिप से अपने आप को कैसे बचा सकते हो, इसमें भी उसने डिस्कस किया कि अगर आप सेपरेशन ऑफ टास्क यूज करें तो आप इस चीज़ से बच सकते हो। अब सेपरेशन ऑफ टास्क यूथ मतलब अभी भी लड़ रहा है कि यार मेरे को ये चीज़ समझ नहीं आ रही। यूथ को लग रहा है अगर सेपरेशन ऑफ टास्क अपनाते हैं तो आप एक रोबोट बन जाते हो। जैसे सेपरेशन ऑफ टास्क क्या है कि जैसे हमने पढ़ा था, एक एम्प्लॉय है, उसका एम्प्लॉयर है। अब जो बॉस है वो उसको पसंद नहीं करता, कई कारण हो सकते हैं, और उसको वो कुछ ना कुछ पोक करता रहता है, तंग करता रहता है। तो यूथ को लगता है कि यार मेरी ग्रोथ नहीं होगी क्योंकि मेरा बॉस ऐसा है, मैं इसलिए नहीं ग्रोथ पर कर पा रहा हूँ अपनी कंपनी में क्योंकि मेरा बॉस ऐसा है। अब यहाँ पे जो डिस्कशन थी वो ये थी कि भाई तुम सेपरेशन ऑफ टास्क को अगर अपनाओ कि बॉस क्या कर रहा है ये उसका मामला है, वो मेरे बारे में क्या सोचता है ये उसकी प्रॉब्लम है, ये मेरी नहीं है। मैंने खुद में झांकना है कि मैं जो काम कर रहा हूँ वो ठीक है या नहीं। अगर मैं काम कर रहा हूँ और दो चार बंदों से चेक भी करवा लिया कि मैं काम सही कर रहा हूँ, फिर भी वो बॉस तुम्हें तंग करता है तो ये बॉस की प्रॉब्लम है, तुम्हारी नहीं है। तो तुम्हें ये नहीं सोचना कि यार मेरा बॉस मेरे से खुश नहीं है तो पता नहीं मुझे कल को क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, ये चीज़ हटा देनी है अपने माइंड से। बल्कि ये सेपरेशन लेके आनी है टास्क की कि बॉस जो सोच रहा है वो उसका काम है, ठीक है, और मेरा काम है अपना काम हमेशा करते रहना, अपना जो कर्तव्य है एज अ एम्प्लॉय इस कंपनी में वो करते रहना। तो वो दादी वाली बात फिर से आ जाती है कि दादी कहती थी कि एक तुम ही ऐसे इंसान हो जो शीशे में अपने आप को देखते हो और लगते हो कि यार कितना अच्छा लग रहा हूँ, बाकियों को कोई फर्क ही नहीं पड़ता कि तुम कैसे लग रहे हो। तो यही बात बार बार आ जाती है, चाहे हम बात करें कि हम ये बहुत सोचते हैं कि दूसरा हमारे बारे में क्या सोच रहा है। हमारे में वो करेज नहीं है कि यार दूसरा हमारे बारे में दो चार गलत बात भी बोल दे। हमें हमेशा परफेक्ट होना है। हम कई बंदों के साथ ये बड़ी प्रॉब्लम होती है कि यार वो बंदा आ, आ, मतलब वो ना ही नहीं कर पाते। किसी भी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, दोस्त ले लो, बीवी ले लो, फैमिली ले लो, कई तरह के इंटरपर्सनल, वो कभी ना ही नहीं कर पाते। वो काम में अपने बिजी है, मसरूफ़ है, कोई आता है यार मेरा काम कर दे, वो ना ही नहीं कर पाते। वो अपने टास्क को सेपरेट ही नहीं कर पाते कि भाई देखो मैं अभी काम कर रहा हूँ, मैं इस वक्त फ्री हो जाऊँगा, उस वक्त चलेंगे। तो सामने वाला उसको लगता है इस चीज़ से बुरा मान जाएगा, उसको लगेगा कि यार मैं ज़्यादा ईगो या वो दिखा रहा हूँ, अपनी अपनी जॉब की झक मार रहा हूँ। पर आपको ये समझना पड़ेगा कि आपको ये समझना पड़ेगा वहाँ पे एक सेपरेशन बनाने की ज़रूरत है कि मेरा काम टॉप प्रायोरिटी है, बाकी सारे बाद में। सबसे पहला काम है कि मैंने अपना काम करना, समाज सेवा बाद में आती है। तो कई लोगों के साथ, कई क्या बहुत से लोग मैं ऐसे जानता हूँ, क्योंकि मैं भी ऐसा ही था और शायद हूँ भी थोड़ा सा, कि कोई बंदा काम लेना चाहता है तो झक से अपना काम बंद करके उसके पीछे लग गए। तो ये सेपरेशन आनी बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पे रुकना है, ठीक है, ये मेरा काम है, मैंने इसको ख़त्म करना है। वो क्या सोचेगा इसके बारे में, यार उसने तो मना कर दिया काम करने से, ये उसका प्रॉब्लम है, ये उसका टास्क है। क्योंकि आप सिर्फ एक इवेंट से नहीं डिसाइड कर सकते किसी के इंटरपर्सनल रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स को। आपके पास लाखों इवेंट्स हैं, हज़ारों इवेंट्स हैं जिसमें आपके है ना आपस में इंटरपर्सनल रिलेशनशिप के वाक़या हुए, आप कहीं घूमने गए, आपने कुछ चीज़ें इकट्ठे की, आपने कोई कॉन्वर्सेशन की। बट जब प्रॉब्लम आती है, जो सेंसिटिव लोग होते हैं वो सिर्फ एक चीज़ को सोचते हैं, वो वो सारी चीज़ें भूल जाते हैं कि हमने इसकी हेल्प भी की थी या उसने भी हमारी हेल्प की थी। तो हमारा जो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप वो सिर्फ इस चीज़ से नहीं जुड़ा हुआ कि वो आज आया और मैं मेरे से ना हो गई उसको कि यार मैं तो बिजी हूँ तो मैं तुम्हारी हेल्प कैसे कर सकता हूँ। तो एक बड़ी पिक्चर सोच के हमें ऐसे फैसले जो हैं लेने चाहिए, ऐसी प्रॉब्लम्स को टैकल करना चाहिए। तो फिलोसफर के हिसाब से जब हम आ, आ, हम फिर से वही प्रॉब्लम में आ जाते हैं कि मेरे पास ऐसा बॉस है इसलिए मैं काम नहीं कर पा रहा, है ना, कि मेरे पास एक ऐसा दोस्त है जो हमेशा मेरी हेल्प मांग लेता है इसलिए मैं अपनी चीज़ पे फोकस नहीं कर पा रहा, जो कि झूठ है। तुम उसको ना बोल सकते हो, तुम उसके टास्क को उसके छोड़ सकते हो, और जब अपना टास्क खत्म हो जाए तब तुम उसकी असिस्ट कर सकते हो जब वो सिर्फ असिस्टेंट असिस्टेंस मांगे।
तो ये सारी डिस्कशन थी पिछले चैप्टर में कि बंदे को अपने टास्क को फेस करना चाहिए बिना झूठ बोले। और इसमें यह भी था, पॉइंट्स बनाए थे कि जब भी हमने ये सेपरेशन की टास्क बात करनी किसी भी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप की सिचुएशन में, पहले समझना है कि ये टास्क है क्या, किसका है, टास्क है क्या और किसका है, मेरा है, सामने वाले का है या किसका है। तो जब वो क्लैरिटी आती है तो अपना टास्क करना है उस सिचुएशन के हिसाब से, उस प्रॉब्लम के हिसाब से। और जब आपको लगता है कि आप अपना टास्क परफॉर्म कर गए और सामना सामने वाले का टास्क जो है वो वो उसको परफॉर्म कर ही जा रहा है, पर वो आपका टास्क नहीं है, आप फिर भी उसमें इन्वॉल्व हो रहे हो, वो चीज़ आपने रोकनी है कि नहीं, यहाँ तक मेरा टास्क था, अब मुझे यहाँ से दूर रहना है। और इसमें कई बार आपको सख्त बनना पड़ सकता है, और इस, और कईयों को लगता है कि जब हम सख्त बनते हैं तो शायद हम आ, क्या बोलते हैं, इमोशनल इमोशनल नहीं होते हम, बिल्कुल ड्राई सा बिहेव करते हैं वहाँ पे। तो कई बार ड्राई बिहेव करना भी बड़ा ज़रूरी हो जाता है। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ आपको कि हाँ, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड जब ब्रेकअप के कगार पे होते हैं, कोई भी कारण हो सकता है, फैमिली नहीं मान रही या उनके बीच में कोई डिफरेंस है, तो मतलब जब इतने साल गुजारे हैं, इतने लम्हे साथ गुजारे हैं, तो मन को एक आदत होती है कि नहीं अब इसके बिना, चाहे लड़ाई है, इसके बिना वो वो धैर्य नहीं होता उसके बिना ज़िंदगी जीने का, तो बंदा अंदर से बड़ा ट्रबल्ड रहता है, तो वो छोड़ ही नहीं पाता। मतलब ब्रेकअप के बाद भी कितने ब्रेकअप करने पड़ते हैं तब जाके वो छूटता ही, जब एक आध बंदा किसी ना किसी वजह से मूव ऑन हो जाता है लाइफ में। तो अब मान लो कोई ऐसी सिचुएशन है गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड की, दोनों को पता है कि यार लाइफ में अब हम इकट्ठे नहीं रह सकते एक्स वाई कारणों से, उनको क्लैरिटी है इस चीज़ की, मतलब सब क्लियर है कि नहीं होगा, बट फिर भी वो रिलेशनशिप में बनी जा रहे हैं, बातें कर रहे हैं, वो थॉट्स एक्सचेंज कर रहे हैं, यादें बनाई जा रही हैं, पर एक बंदे को वहाँ पे सूनर और लेटर समझ आ जाता है कि यार ये ऐसा नहीं चलेगा, ऐसे हम और बीच में जा रहे हैं और हम खुद को ऑल इमोशनली वीक इमोशनली वीक कर रहे हैं और ये चीज़ जाके कल को हमें प्रॉब्लम देने वाली है। तो वो समझता है, ये समझती है, और वो कहता है कि आ, तुम आ, हमें ये बातें बंद कर देनी चाहिए। और जब वो ड्राई बनता है, क्योंकि बातें इमोशनली तो नहीं कह सकते ना यार हमने कल से नहीं मिलना है, है ना, तो ऐसे नहीं बोल सकते ना, आपको ड्राई होना पड़ेगा एक को, तो सख्त होना पड़ेगा। एक सख्त होगा तो दूसरा वहाँ जाकर मेरे को क्यों छोड़ के जा रहे हो, तुम्हें मुझसे प्यार नहीं है, फलाना फलाना, वो इमोशनल ड्रामा चलता रहेगा। तो यहाँ पे टास्क डिवाइड करने का यहाँ पे आता है कि सबसे पहले ये समझना है कि ये टास्क किसका है। मेरा टास्क है, मैंने उसको समझाया कि देख रिश्ता नहीं निभ सकता, ये ये कारण है। तो मैंने एक कोशिश की, फिर मैंने उसको हर चीज़ एक्सप्लेन कर दी, मैंने अपना टास्क पूरा कर दिया। बट सामने से वो लड़का या लड़की नहीं समझ रही, वो अपना टास्क कंटिन्यू किए जा रही है कि नहीं तुम रहो मेरी ज़िंदगी में, ये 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 इमोशनली। तो आ, अब देखो इसमें वो उसका टास्क है, वो मेरा टास्क नहीं है। तो उसको वो सूनर और लेटर खुद समझना होगा कि मैंने कहाँ पे रुकना है और मुझे उसकी, उसको असिस्ट करना है, मैंने उस, उसके साथ बातें नहीं करनी। यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाती है कि जो रिले, जो ब्रेकअप के बाद रिलेशनशिप में होते हैं ना लोग, किसी भी तरह नॉर्मल रिलेशनशिप को कैजुअल रख लेते हैं, वो एक झूठ में जीते रहते हैं। और पहले तो वो झूठ में जीते, फिर एक सख्त भी हो जाता है, वो भी फिर खुद ही उस बंदी को कंफर्ट कराने की कोशिश करता है, उस उस पोजीशन में लेके आने की कोशिश करता है कि जहाँ पे वो दोनों फिर से अलग हो सकें, जो कि गलत है। आपने अपना टास्क किया, हम नहीं इकट्ठे रह सकते, तो वो जो दूसरा बंदा कर रहा है, रोज ड्रामे कर रहा है, कुछ भी है, ड्रामा ही मैं कहूँगा उसको, तो उसको वो उसका टास्क है, आपको उसके लिए ड्राई होना पड़ेगा, आपको उसमें उसकी चीज़ में इंटरवेंशन नहीं करनी है। यही है सेपरेशन ऑफ टास्क, कि कहाँ पे आपने एक बाउंड्री बनानी है कि इससे आगे मैंने नहीं जाना है, ये मेरी टेरिटरी नहीं है, वो उसकी लाइफ है, वो उसके डिसीजंस हैं। और सूनर और लेटर वो जब अपने बल से उस चीज़ से निकलेगा तभी वो एहसास महसूस वो उस चीज़ को कर पाएगा। तो चले आगे बढ़ते हैं आज के चैप्टर में। चैप्टर का नाम है कट द गॉर्डियन नॉट. तो युवा इसमें बोलता है कि मैं समझता हूँ कि जो सेपरेशन ऑफ टास्क है, अगर इसको प्रैक्टिस में लाया जाए तो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप है जो आपस में वो फ्री हो जाएंगी, बहुत राहत मिलेगी। पर मैं अभी भी इसको समझ नहीं पा रहा। तो फिलोसफर बोलता है कि तुम बोलो, मैं सुन रहा हूँ। तो युवा बोलता है कि थ्योरी में सेपरेशन ऑफ टास्क बिल्कुल सही है, मेरे बारे में लोग क्या सोचते हैं, क्या जजमेंट मेरे लिए पास करते हैं, ये उनका टास्क है, ये मेरा नहीं है, मैं इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता। पर तुम एक बात सोचो, एथिकल या मोरल पॉइंट ऑफ व्यू से क्या तुम इसको सही बोलोगे? क्या ये ऐसा नहीं है कि तुम बाउंड्रीज बना रहे हो अपने में और दूसरे में? ये तुम ऐसे नहीं कि लोगों को दूर भगा रहे हो कि यार ये इंटरवेंशन है, इंटरवेंशन के नाम पर तुम लोगों को दूर भगा रहे हो। और जब वो मतलब जब भी वो दुखी हैं और तुमसे पूछ रहे हैं कि तुम कैसे कैसे जी रहे हो, या हम जैसे कोई मान लो दुखी है और हम उसको पूछते हो कि यार भाई ठीक ठाक चल रहा है, तो क्या ये भी एक तरीके की इंटरवेंशन है? क्या ये हम किसी दूसरे बंदे की गुडविल के लिए नहीं कर रहे या गुडविल के लिए नहीं करना चाहिए? तो इससे वो कह रहा है कि आ, कोई बच्चा, बच्चे की कहानी है फिर से, बच्चा पढ़ रहा है या नहीं पढ़ रहा है, चलो नहीं पढ़ रहा है, अब नहीं पढ़ रहा के केस में हम उसको बोलते हैं भाई ये तेरे भले के लिए ही है एज अ पेरेंट्स। अब एज अ पेरेंट्स हम बोल तो देते हैं, पर बीच में छुपा क्या होता है, भला तो अपना ही होता है, मुझे रिकॉग्निशन मिलेगी, मेरा बच्चा ये बन गया वो बन गया। तो वो जो पर्दा है गुडविल का वो लेके आते हैं, भाई ये तेरे ही भले के लिए। तो हम अगर उसके भले के लिए भी इंटरवेंशन ना करें उसमें, तो ये मेरे को समझ नहीं आई, युवा बोल रहा है। तो फिलोसफर बोलता है कि क्या तुमने अलेक्जेंडर का नाम सुना है, अलेक्जेंडर द ग्रेट, जो हम सिकंदर जिसको जानते हैं हम। तो युवा बोलता है हाँ मैंने सुना है, वर्ल्ड हिस्ट्री में उसका काफ़ी नाम सुना है। तो दार्शनिक बोलता है वो मेकोडियन मेकोडोनियन किंग था जो फोर्थ सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट के आसपास आ, था, और उसने जो पर्शिया के लीडिया की पर्शियन किंगडम को आ, बढ़ाया था। और उसको पता लगा था एक चैरियट के बारे में जो एक्रोपोलिस है। चैरियट यानी एक आ, वाहन है जिसमें दो घोड़े होते हैं। तो जो जो चैरियट था उसको एक टेंपल ऑफ गॉडियाज में, मतलब एक पुराने किंग ने टेंपल ऑफ गॉडियाज में बांध के रखा था, गांठ बांधी हुई थी रस्सी से। और लोकल लोकल लेजेंड था एक, लोकल कहा सुनी थी, नॉट कहा सुनी, मतलब लेजेंड था, आ, बड़ी बात थी कि जो भी इस गांठ को खोलेगा, खोल पाएगा, वो एशिया का मास्टर होगा। तो ये बहुत ही टाइटली वाउंड नॉट थी और अच्छे से अच्छा आदमी आदमी भी इसको खोलने के ट्राई कर चुका था, बट कोई भी सक्सीड नहीं किया था। तो तुम क्या सोचते हो कि अलेक्जेंडर ने क्या किया होगा जब वो इस नॉट के पास आया होगा? तो यूथ बोलता है कि क्या उसने आसानी से नहीं इसको अनरेवल कर लिया था नॉट को, उसने तो एशिया में जीत हासिल कर ली थी। तो फिलोसफर बोलता है कि नहीं, ऐसा नहीं हुआ था। जैसे ही अलेक्जेंडर को नॉट के बारे में पता लगा, उसने अपनी तलवार निकाली और उस रस्सी के दो हिस्से कर दिए।
तो यूथ बोलता है वाओ। तो फिलोसफर बोलता है कि फिर उसने बोला destiny is not something brought about by legend but by clearing away with one's own sword. मतलब कोई डेस्टिनी ऐसी नहीं कि कोई बड़ी बात कही सुनी वाली बड़ी बात है उस उससे आनी है, बट डेस्टिनी जो है अपनी तलवार से बनानी है। सो, जो पावर ऑफ लेजेंड है उसका कोई यूज नहीं था, बट जो उसकी जो आ, तलवार है उससे डेस्टिनी बनानी है। और तुम्हें पता है कि उसने फिर एशिया, मिडल ईस्ट और वेस्टर्न एशिया की सारी टेरिटरीज को जीता। मतलब Alexander the Great one of the warriors था जिसने दुनिया के मैक्सिमम, मतलब मिडल ईस्ट और वेस्टर्न एशिया, एशिया के मैक्सिमम हिस्से पे जिसने राज किया था। और इसी फेमस एनेक्डोट को गॉर्डियन नॉट कहते हैं। सो, इस तरह की नॉट जो है इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में भी होती है, जिनको हम बॉन्ड्स के नाम से जानते हैं। और इनको हम कन्वेंशनल मेथड से नहीं हमें तोड़ना चाहिए, बल्कि हमें इसके लिए एक नई अप्रोच लानी चाहिए। तो जब मैं सेपरेशन ऑफ टास्क की बात करता हूं तो मैं हमेशा गॉर्डियन नॉट के बारे में सोचता हूं। तो युवा बोलता है कि मैं तुम्हें रोकना नहीं चाहता, टोकना नहीं चाहता, पर हर कोई अलेक्जेंडर द ग्रेट नहीं है। और सेपरेशन ऑफ टास्क की अब बात करें कि अगर हमें पता भी है कि आ, उस रस्सी को सिर्फ तलवार से ही कट किया जा सकता है, तो भी कोई इसको बहुत मुश्किल समझ सकता है, क्योंकि जब कोई सेपरेशन ऑफ टास्क को आगे लेके चलता है तो उसको पता है कि एट द एंड तुम्हें लोगों से अपने जो संबंध है उसको कट करना है। युवा ऐसे सोचता है। तो अगर हम सेपरेशन ऑफ टास्क को फॉलो करेंगे तो जो जो लोग हैं वो आइसोलेशन में चले जाएंगे, मतलब वो अलग अलग हो जाएंगे, क्योंकि जो बॉन्ड्स है वो सारे टूट टूट गए, जो बॉन्ड्स यानी गांठ है, गॉर्डियन नॉट है। सो, जो सेपरेशन ऑफ टास्क है ये पूरी तरीके से ह्यूमन इमोशन को इग्नोर करता है, और अगर ये इग्नोर करता है ह्यूमन इमोशन को तो तुम्हें कैसे लगता है कि ये इंटरपर्सनल रिलेशनशिप को बेहतर बना सकता है? तो फिलोसफर बोलता है ये बेहतर बना सकता है। सेपरेशन ऑफ टास्क को तुम ऑब्जेक्टिव की तरह मत सोचो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में, बल्कि एक गेटवे की तरह सोचो। तो युवा बोलता है गेटवे, फिलोसफर बोलता है जैसे कि जब तुम कोई किताब पढ़ रहे हो और तुम उसको बहुत पास लेके आ जाते हो तो तुम कुछ नहीं देख पाते। इसी तरीके से एक अच्छे रिलेशनशिप में एक डिस्टेंस ज़रूर होना चाहिए। जब वो डिस्टेंस बहुत आ, कम हो जाता है तो लोग बहुत ही ज़्यादा स्टक हो जाते हैं एक दूसरे से। स्टक होता है जहाँ मोबिलिटी ही खत्म हो गई, एक दूसरे को हम आगे ही नहीं जाने दे रहे। तो ऐसी कंडीशन में वहाँ पे बात करनी भी मुश्किल हो जाती है। पर डिस्टेंस जो है वो ज़्यादा भी नहीं होना चाहिए, ये भी ट्रू है। एक मिड सा डिस्टेंस होना चाहिए, ना ज़्यादा दूर ना ज़्यादा पास। जैसे हम पेरेंट्स की बात करें जो चिल्ड्रन की लाइफ में ज़्यादा दखल अंदाजी करते हैं, बार बार उनको डांटते हैं, उनमें जो मेंटली मेंटली जो है वो काफ़ी डिस्टेंट हो जाते हैं एक दूसरे से। वो बच्चा अपने माता पिता से बहुत दूर हो जाता है, वो और चीज़ों में खुशी ढूँढने लगता है। और जब ऐसा होता है तो वो बच्चा अपने पेरेंट्स से कंसल्ट करने से भी परहेज करता है। और इस तरीके से जो पेरेंट्स है वो भी उसको असिस्टेंस नहीं दे पाते ढंग से। सो uh, जब भी मतलब हमें हमेशा किसी को हेल्प करने के लिए हमेशा हमें रेडी रहना चाहिए, बट एक समझ के साथ कि हम उसकी टेरिटरी के अंदर तो नहीं जा रहे, कि वो मांग भी रहा है कि नहीं हमसे। टेरिटरी के अंदर की मतलब हम जो उसका, उसने एक टेरिटरी बनाई हुई है जो उसकी अपनी है, क्या हम उसके अंदर तो नहीं घुस के जा रहे, उसके फैसलों में तो नहीं इंटरवेंशन कर रहे, उसके वे ऑफ लाइफ में तो नहीं इंटरवेंशन कर रहे। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम एक मॉडरेट डिस्टेंस जो है बना के रखें। तो युवा बोलता है कि पेरेंट्स चिल्ड्रन रिलेशनशिप में भी ये डिस्टेंस नेसेसरी है क्या? तो फिलोसफर बोलता है बिल्कुल। तुमने पहले कहा कि सेपरेशन ऑफ टास्क है जिसमें आप दूसरे पर्सन की गुडविल के लिए चीज करते हो, जो सॉरी जो गुडविल से अलग है, मतलब सेपरेशन ऑफ टास्क क्या करता है, वो लोगों की गुडविल नहीं चाहता, तुम ऐसा कहा था। तो जो गुडविल वाली बात है ना, ये नोशन जो है वो रिवॉर्ड से जुड़ी हुई है। गुडविल का मतलब कई बार हमें लगता है कि यार ये तो मैं इसकी भले के लिए कर रहा हूँ, बंदे के लिए, और हम उसके लाइफ में इंटरवीन कर लेते हैं, बड़े अपने आप को बॉस समझ के, पता नहीं मैं क्या हूँ, जाके उसकी लाइफ में इंटरवीन कर दिया। आ, पर ये जो पर्सन गुड, हाँ, वन पर अदर पर्सन गुडविल का जो कंसेप्ट है ये रिवार्ड से जुड़ा हुआ है। ये ऐसा है कि जब कोई बंदा तुम्हारे लिए कुछ अच्छा करता है तो तुम्हें भी उसके लिए कुछ अच्छा करना है, इवन if वो बंदा तुमसे कुछ चाहता ही नहीं है। तो गुडविल को रिस्पॉन्ड करने से अच्छा है, एक मिनट, मतलब वहाँ पे हम गुडविल को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे, हम रिवॉर्ड से जुड़े हुए हैं। कैसे मैं आपको समझाता हूँ कि इससे फर्क नहीं पड़ता कि दूसरा पर्सन की किस तरह की अपील है, तुम ही ऐसे बंदे हो जो डिसाइड करते हो कि क्या करना है। तो इसका मतलब क्या है, मैं यहाँ पे कोशिश करता हूँ समझाने की।
जैसे आ, कई बार हमें लगता है कि यार ये बंदे को ज़रूरत है, इसकी गुडविल के लिए हम उसमें कुछ करते हैं, हम उसके टास्क में इंटरवीन कर जाते हैं और ख़ुद को बताते हैं कि यार नहीं, हमने कुछ अच्छा किया गुडविल की। और वो गुडविल ये है कि वो भी रिवॉर्ड से टाई है, हमें कुछ मिल रहा है उससे, हमें ये एहसास मिल रहा है कि हमने कुछ अच्छा किया उससे, वो एक तरीके से हमारे लिए रिवॉर्ड है। तो अगर वो बंदा कुछ नहीं भी चाहता है उस जो भी हमने किया, हमने उसके लिए, उसने हमारे लिए किया, और अगर वो बंदा नहीं भी चाहता है वापस में कुछ, पर हम फिर भी उसको कुछ ना कुछ देना चाहते हैं, तो वो उसकी उसकी चाहत नहीं है कि वो क्या चाहता है या नहीं चाहता है। जो आखिरी का जो फैसला है वो हमारे ही हाथ में है, तो हम ही वो हैं जो ये डिसाइड करते हैं कि क्या करना चाहिए या क्या नहीं करना चाहिए। तो युवा बोलता है कि रिवार्ड इसका मतलब रूट कॉज है, जिसको तुम, जिसको मैं टाइज बोल रहा हूँ, यानी जुड़ाव बोल रहा हूँ। तो जुड़ाव का जो रूट कॉज है वो है रिवॉर्ड। हम रिवॉर्ड चाह रहे हैं किसी ना किसी से। तो फिलोसफर बोलता है कि किसी ना किसी इंटर इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में जब रिवॉर्ड बेस में होता है तो उसमें एक चीज़ आती है कि मैंने इतना दिया और तुम मुझे इतना दोगे। और ये जो नोशन है ये काफ़ी डिफरेंट है सेपरेशन ऑफ टास्क में। सेपरेशन ऑफ टास्क कहता है कि तुम्हें रिवॉर्ड सीक नहीं करना है और तुम्हें उसके साथ जुड़ना भी नहीं है। तो युवा कहता है हम्म। तो फिलोसफर बोलता है कि कई बार ऐसी सिचुएशन हो सकती है जब आ, बिना सेपरेशन ऑफ टास्क को यूज किए किसी दूसरे पर्सन के टास्क में इंटरवीन किया जाना आसान हो। फॉर एग्जाम्पल, जैसे चाइल्ड रेजिंग सिचुएशन में है कि बच्चा जब छोटा होता है उसको तस्मे बांधना ही उसके मुश्किल हो जाते हैं, शू लेस बांधना मुश्किल मुश्किल हो जाते हैं। तो जो मदर है, जो बिजी मदर है, उसके लिए बड़ा आसान है कि वो खुद से उसके तस्मे बांध दे और आगे काम अपना करती रहे, ना कि वो वेट करे कब बच्चा जो है तस्मे खुद बांधे। पर ये एक इंटरवेंशन है। इस तरीके से हम उस बच्चे का टास्क उससे ले रहे हैं, इंटरवीन कर रहे हैं। और अगर हम वो रिपीट करते रहेंगे इंटरवेंशन तो वो बच्चा सीखना बंद कर देगा और वो अपनी लाइफ के टास्क जो होंगे उसको फेस करने की जो करेज है वो लूज कर देगा। यहाँ पे ये एक एग्जाम्पल है जो शूलेस की दी गई है। ये ऐसा है कि कोई आ, बच्चा है, मतलब बच्चे जब ग्रो करते हैं तो उनको एज ए स्पून फीडिंग नहीं करनी चाहिए कि थोड़ा सा रोया बस दे दो भाई, जो मांग रहा है दे दो। बट उसको खुद कैसे वो सीखे चीज़ें, खुद उसमें कैसे वो सब, वो करेज कैसे डेवलप हो, वो उत्साह कैसे डेवलप हो कि काम करना है, ये ये जो फंक्शंस है बेसिक लाइफ के वो करने हैं। तो एडलर बोलता है कि जो बच्चे, जो बच्चों को चैलेंज कैसे कन्फ्रंट करना है ज़िंदगी में ये नहीं सिखाया जाता, वो ज़िंदगी भर जो अपने चैलेंज, जो चैलेंजेस हैं उनको अवॉइड करते हैं, उनसे बचते रहते हैं। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि बच्चों को हम सेल्फ डिपेंडेंट बनाएं, और वो कैसे बना सकते हैं अगर हम सेपरेशन ऑफ टास्क वहाँ पे लेके आए। तो यूथ बोलता है कि यार या ये बड़ा ही ना ड्राई वे है थिंकिंग का, बिना इमोशंस के। मतलब बच्चा रो रहा है, वो लेस बांधने की कोशिश करी जा रहा है और तुम हो कि उसको देखी जा रहे हो, तुम उसकी मदद ही नहीं कर रहे। तो, आ, तो फिलोसफर बोलता है कि अलेक्जेंडर ने जब जब गॉर्डियन नॉट को कट किया तो यहाँ भी कई सारे लोग थे जो ये बोलते थे कि यार जो अनरेवल करना, जो गांठ को खोलना था ना, जो लेजेंड था, उसका कोई मीनिंग था, बट जो उसने तलवार से कट कर दी ना, ये बहुत बड़ी गलती कर दी उसने। तो अलेक्जेंडर ने जरूर ऑरेकल्स के वर्ड को मिसअंडरस्टूड किया होगा। एडलेरियन साइकोलॉजी में कई ऐसे कंसेप्ट है जो नॉर्मल सोशल थिंकिंग से बिल्कुल अलग है, जो बिल्कुल उलट है। ये इटियोलॉजी को डिनाई करता है, ये ट्रॉमा को डिनाई करता है और ये टीलियोलॉजी को लेके चलता है, और ये लोगों की प्रॉब्लम को इंटरपर्सनल रिलेशनशिप प्रॉब्लम लेके चलता है। और रिकॉग्निशन ना सीख करना, सेपरेशन ऑफ टास्क अपनाना, ये सारी जो बातें हैं ये अन एंटी एथिकल लगती हैं, जो कि हमारी जो नॉर्मल सोशल थिंकिंग है। तो युवा बोलता है कि ठीक है तुम्हारी बात, पर ये इम्पॉसिबल है, मैं इसको नहीं कर सकता। तो फिलोसफर बोलता है क्यों? तो यूथ जो है वो बुरी तरीके से डेवास्टेट हो चुका था सेपरेशन ऑफ टास्क से, और वो सोचता है कि जब हर चीज़ को इंटरपर्सनल रिलेशनशिप से जोड़ जोड़ा जाता है तो सेपरेशन ऑफ टास्क इफेक्टिव होता है। इसी व्यू पॉइंट से अगर सोचें तो जो दुनिया है वो बहुत सिंपल हो गई, वो मानता है इस चीज़ को, पर उस दुनिया में ना कोई फ्लैश होगा ना कोई ब्लड होगा, मतलब ह्यूमन नहीं होंगे, इंसानियत नहीं होगी जिसमें वो एक दूसरे की इमोशंस को समझ पाए। तो जो जो एक बंदे के एहसास है, जो आदमी के एहसास है, उसका कोई मूल्य नहीं रहेगा। क्या कोई ऐसी फिलॉसफी एक्सेप्ट कर सकता है? तो यूथ जो है अपने चेयर से उठा और उसने ये दरख्वास्त की। अब यूथ ना ये समझ नहीं पा रहा यहाँ पे, बुक ही ऐसे बनाई गई है ताकि एक फ्लो में हर चीज़ समझाई जा सके कि सेपरेशन ऑफ़ टास्क का मतलब ये नहीं है कि ड्राइनेस है वहाँ पे। लगता है ड्राइनेस, जैसे मेरे एक दोस्त थे, वो सेपरेशन टास्क को बखूबी निभाते हैं। तो जब वो बिज़ी हैं, वो ऐसे कहेंगे कि भाई मैं उसको जानता ही नहीं हूँ, नहीं मैं बिज़ी हूँ, मैं बाद में बात करूँगा। बट जब वो जब वो फ्री है, जिस टाइम पे हमने कहा है कि हम मिलेंगे, तो वो बहुत अच्छे से बात करता है, हर बात सुनता है। मेरे को बड़ा अच्छी लगी कि कैसे आपने टास्क को सेपरेट किया हुआ है। बट ऐसे बंदों को समझने में टाइम लगता है। हमें ये, हम एक धारणा अगर बना लेते हैं ना कि यार इसने मेरे को मना कर दिया, मैंने इसको काम किया था, काम पूछा था, मदद मांगी थी, और फिर बाद में जब वो मिलता है तो वो हर मदद करने के लिए रेडी होता है। तो ये जो सेपरेशन है ये समझनी बहुत ज़रूरी है। ये धीरे धीरे हमें समझ आती है कि सेपरेशन ऑफ़ टास्क का मतलब ये नहीं है कि पूरी तरीके से इमोशंस को नकार देना है, बट एक बेहतर वे से इमोशंस को समझना है कि कब हम दूसरे की टेरिटरी में घुस रहे हैं, कब हम किसी और को अपनी टेरिटरी में घुसने दे रहे हैं। तो हमें ये बाउंड्रीज समझनी है यहाँ पे, ताकि हम बेहतर इंटरपर्सनल रिलेशनशिप बना सकें। तो नेक्स्ट जो चैप्टर है वो है desire for recognition makes you unfree. तो जो जब तुम रिकॉग्निशन के डिज़ायर करते हो तो तुम्हें वो बाँध के रखती है। ये भी बड़ा अच्छा चैप्टर है। तो आगे वाले वीडियो में हम इसको पढ़ेंगे, इसको समझेंगे और और जानकारी जो है और चीज़ें जो है समझेंगे ज़िंदगी के बारे में। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बने रहिए मेरी वीडियो के साथ। Bye bye, take care.